Hello everyone, welcome back to my channel. My name is Surbhi. मैं law of attraction coach, tarot card reader and USUI Reiki healing master हूँ। आज की जो वीडियो है, इस वीडियो में मैं आप लोगों से बात करने वाली हूँ कि आप जस्ट आपके पावरफुल थॉट से आप अपनी हेल्थ को किस तरीके से हील कर सकते हैं, किस तरीके से रिपेयर कर सकते हैं। देखो, हमारे बॉडी में जो हमारे सेल्स होते हैं ना, उसके पास ही वो ताकत होता है कि वो वापस से जो भी अपने बॉडी की बीमारी है उसे वापस से हील कर सके, ठीक है। लेकिन वो काम कैसे करता है? जब आपका माइंड उस तरीके से बताएगा तभी। तो जब भी आप इस तरीके से बातें करते हैं, अपने मन में सोचते हैं या और लोगों को बताते हैं कि मैं बहुत बीमार हूँ, मैं बहुत टायर्ड फील कर रहा हूँ, या फिर इसी तरीके से आपके जो हेल्थ रिलेटेड आप बातें कर रहे हैं अपने लोगों से, फ़ोन पर बात करते हैं कि मैं बहुत बीमार हूँ, मेडिसिन्स बहुत चल रही है, या अगर आप अपने ऊपर भी नहीं, अगर आप और लोगों को भी, आपके घर पे कोई बच्चा है, कोई बूढ़ा है, जिसको आप फ़ोन करके लोगों को बता रहे हैं इनका तबीयत ख़राब है, इनको तो ये प्रॉब्लम हो गया है, इनको तो ये बीमारी हो गई है। इस समय जब आप इस टॉपिक पे बात कर रहे हैं, आपको पता है आपके वर्ड्स कितने पावरफुल हैं। जब आप यही वर्ड्स को आप बोल रहे हैं, आप वही चीज़ को मैनिफेस्ट कर रहे होते हैं। तो आपको जब आप लोगों को कॉल पे बोलते हैं या सेम चीज़ को आप बार-बार रिपीट करते जाते हैं, क्योंकि आपके पावरफुल वर्ड्स हैं, आप वैसे ही सिचुएशंस को और अपने लाइफ में अट्रैक्ट कर रहे होते हैं। तो भले ही आप बोलोगे कि क्या मैं ये इंटेंशनली कर रहा हूँ, नहीं, आप इंटेंशनली नहीं कर रहे हैं, लेकिन आप, आपकी जो एनर्जी है, आपका जो फोकस है उस डिसीज़ पे, उस प्रॉब्लम में आप ज़्यादा दे रहे हैं, आपका जो फोकस है आप उस पर ज़्यादा दे रहे हैं। तो जो भी चीज़ पे आप ज़्यादा फोकस देते हैं, जो चीज़ के बारे में आप ज़्यादा बात करते हैं, वो चीज़ और ग्रो होती है, ठीक है। तो जब भी आप डिजीज़ के बारे में बात कर रहे हैं, किसी को डायबिटीज़ है, किसी को, किसी का हाई बीपी है, हाई ब्लड प्रेशर है, किसी को बुखार आया है, कोई अभी का जो वायरस है उससे लड़ रहा है, ये जब आप चीज़ें बोल रहे हैं, वो चीज़ों में आप उसे एफर्म कर रहे हैं जाने अनजाने में, एंड वही चीज़ आपके लाइफ में मैनिफेस्ट होते चली जा रही है। चाहे आप किसी को फ़ोन कर रहे हैं, फ़ोन पे बता रहे हैं, चाहे आप अपने आस पड़ोस के लोगों को बता रहे हैं, या फिर आप खुद ही एफर्म कर रहे हैं कि मैं तो बीमार हूँ, मुझे, मेरा तो तबीयत ठीक नहीं है, मुझे मेडिसिन्स लेना पड़ रहा है। इस तरीके से जो भी आप हेल्थ रिलेटेड जिसमें भी आप फोकस्ड हैं, जिसमें भी आप अपने वर्ड्स को डाल रहे हैं, वो सारी चीज़ें मैनिफेस्ट हो रही हैं। तो इसके अपोजिट आपको करना है ताकि आप आपकी जो हेल्थ है आप उसे खुद से हील कर सके। क्योंकि जब आपका Subconscious mind में आपकी जो पावरफुल बातें हैं वो Subconscious mind तक जाएंगी, आपके बॉडी की जो सेल्स हैं वो अचानक से हील होना स्टार्ट हो जाएगा। किस तरीके से होगा? आपको अपने आप को अफर्मेशंस देना है कि मैं हील हो रही हूँ। आपको इस तरीके से विजुअलाइज करना है कि आप अपने ओल्ड सेल्फ में वापस से ढल रहे हैं। अगर आप अपना वेट लॉस भी कर रहे हैं तो आपको ऐसा नहीं बार बार रिपीट करना है, ऐसे एफर्मेशंस नहीं देना है कि मैं आ, मैंने वेट गेन कर लिया है। आपको ऐसा नहीं करना है। इससे आप उस सेंटेंस को और ज़्यादा पावर दे रहे हैं और ज़्यादा फोकस दे रहे हैं और ज़्यादा एनर्जी दे रहे हैं। आपको उल्टा करना है कि मेरा वेट लॉस हो रहा है, मैं वापस से अपने ओल्ड सेल्फ में पहुंच रही हूँ, मेरे जो डिज़ायर्ड वेट है मैं उसमें पहुंच रही हूँ। मेरी बॉडी जो डायबिटीज़ जो पेशेंट्स हैं, अगर आप खुद भी हैं या आपके कोई फ्रेंड्स हैं या कोई आपके फैमिली मेम्बर हैं जिसको भी आप फ़ोन पे बता रहे हैं किसी फ्रेंड या फैमिली मेम्बर को कि आ, उनका तो डायबिटीज़ है, उनकी मेडिसिन्स चलती है, उनके खाने में तो बहुत सारे ये खाना नहीं खा सकते, वो खाना नहीं खा सकते, ये जो चीज़ें आप बात कर रहे हैं ये सारे चीज़ें एफर्मेशंस आप दे रहे हैं, उन्हें उन्हें फोकस दे रहे हैं कि ये चीज़ें उनके साथ हो रही है और वही चीज़ जिस पे आप फोकस दे रहे हैं वो और ज़्यादा बढ़ेगा। ठीक है, तो आपको करना क्या है, आपको उसका अपोजिट करना है। आपको उस प्रॉब्लम में फोकस नहीं देना है, आपको सोल्यूशन पे फोकस देना है। अगर वो डायबिटीज़ है, आपको ऐसा बोलना है कि वो हील हो रहे हैं, ये एक फेज़ है, ये एक फेज़ है, पहले तो नहीं था, पहले था नहीं था पहला, अभी वो फेज़ आया है, तो आप बोलेंगे वो हील हो रहा है, उनके सेल्स खुद हील होना स्टार्ट हो रहे हैं एंड वो वापस से नॉर्मल पर्सन हो रहे हैं, एक हेल्दी पर्सन हो रहे हैं, एक एनर्जेटिक पर्सन हो रहे हैं। इस तरीके से आपको एफर्मेशन देनी है। जो हाई ब्लड प्रेशर जिनका है या लो ब्लड प्रेशर है या जिनका थायराइड है या जो भी बड़ी बड़ी बीमारियां हैं, मुझे नहीं पता है, मुझे अफर्म भी नहीं करना है, लेकिन एक एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको लोगों को बता रही हूँ ताकि आप उसे समझ पाएँ कि मैं बोलना क्या चाह रही हूँ। तो उसमें आपको प्रॉब्लम में फोकस नहीं करना है, आपको सोल्यूशन पे फोकस करना है। ठीक है, आप ऐसे किसी को भी फ़ोन पे नहीं बताएंगे या किसी पे एफर्मेशंस भी नहीं देंगे कि ये इनको ये प्रॉब्लम है या उनको ये बीमारी है। आपको बोलना है कि ये एक फेज़ है, यहाँ से वो हील होके वापस से हील हो रहे हैं, एक बेटर पर्सन बन रहे हैं, एक स्ट्रॉन्ग एंड एनर्जेटिक पर्सन बन रहे हैं। लैंग्वेज मैटर नहीं करता है, आपकी फीलिंग, आपकी वाइब्रेशन, आपके इमोशंस, फीलिंग्स मैटर करती हैं। ठीक है, तो आपको इसी तरीके से आपके जो सेंटेंस हैं, जो आपके पावरफुल वर्ड्स हैं, उसे चेंज करो। अगर आप इसे चेंज नहीं करोगे तो माय डियर आगे जाके और भी ऐसे सिचुएशंस आपको फेस करने पड़ेंगे। क्योंकि मैं ऐसा मानती हूँ, मैंने आपको एक वीडियो भी मेरा success story भी शेयर किया था कि मेरे पावरफुल वर्ड्स कितने पावरफुल हैं कि मैंने बस बोल के मैंने एक मोबाइल को मैनिफेस्ट किया है। तो मेरे लिए वर्ड्स काफ़ी पावरफुल है। आप जो बोलते हैं आप उसे मैनिफेस्ट करते हैं, आप जो सोचते हैं आप उसे मैनिफेस्ट करते हैं। तो हमारा जो thoughts हैं, हमारे जो वर्ड्स हैं, हमें उसे चेंज करना है। जब हम उसे चेंज करेंगे, हम चीज़ों को ऑटोमेटिकली मैनिफेस्ट करेंगे इन अ बेटर वे, ठीक है। तो आपको ये सारी चीज़ें ध्यान से इस ये सारी चीज़ों को छोड़ दें बोलना और पॉजिटिव बातें करना स्टार्ट कर दो कि ये हील हो रहे हैं, इनकी बॉडी की जो सेल्स हैं वो अपने आप हीलिंग पोजीशन पे जा रहे हैं एंड ये जो बीमारी है उससे निकल कर वो वापस से एक हेल्दी पर्सन बन रहे हैं। मेरे सेल्स बूस्टअप हो रहे हैं, मेरे सेल्स एनर्जेटिक हो रहे हैं। इस तरीके से आपको एफर्मेशंस देनी है, ठीक है। ये बात मुझे ऐसा लगा कि मुझे शेयर करना चाहिए, इसलिए मैं आप लोगों से शेयर कर रही हूँ। बाकी आपको क्या लग रहा है, आपकी क्या राय है, आप कमेंट सेशन में शेयर कीजिए। आज के लिए सिर्फ और सिर्फ इतना ही। मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में। अगर आपको मेरी law of attraction की माइंड पावर मैजिक वर्कशॉप जो कि 31 डेज़ की है, अगर आपको ज्वाइन करना है, बिगिनर्स के लिए ये law of attraction की वर्कशॉप है, अगर आपको ज्वाइन करना है तो डिस्क्रिप्शन पे डिटेल से आप चेकआउट कर सकते हैं। स्टार्ट हो रहा है फर्स्ट मार्च से, ठीक है। So thank you so much, I love you all, stay positive, stay safe, bye bye.